और
प्रधानमंत्री को ये समझ लेना चाहिए कि अब वो कोलिशन सरकार में है। अब वो अकेले बादशाह बनकर जो निर्णय मन में आए वो ले लें, नोटबंदी कभी कर दी, कभी कुछ ऐसे नहीं कर सकते। अब उन्हें कम से कम अपने पार्टनर्स से सलाह मशविरा करके ही कोई कदम उठाना चाहिए। आपने देखा वक्फ किया जब ये अमेंडमेंट ला रहे थे तब भी नायडू जी उसके विरोध में थे, नीतीश जी उसके विरोध में थे। तो इनको सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए। ये बार बार टू एंड फ्रो करते रहेंगे, कोई फायदा नहीं होगा। अपने लोगों से सलाह मशविरा करके बिल पास करवाएं।
सर, लेकिन लगता है आपको कि ये सरकार के इस फैसले को rahul gandhi ने भी कहा और तमाम कांग्रेस पार्टी कह रही है कि रिजर्वेशंस के को ख़त्म करना और एक तरीके से तानाशाही फैसला है, इसको आगे किस तरीके से आप लोग पॉलिटिकल एरिना में किस तरीके से उठाएंगे?
नहीं, हम तो लगातार उठा ही रहे हैं और हमें पूरा भरोसा है कि हमारा ये दबाव काम आएगा। अ, 2017 से और 21 के बीच में जो नियुक्तियां लेटरल एंट्री के थ्रू हुई थी उसमें भी आरक्षण का कोई ध्यान नहीं रखा गया। तो जो हमारे आरोप हैं कि संविधान को पर ये हमला बोल रहे हैं, अ, चोरी छिपे उस पर उसको परिवर्तन करना चाहते हैं, बैकडोर से ये आरक्षण खत्म करना चाहते हैं, वो सब कुछ सही होता हुआ दिख रहा है।
और
प्रधानमंत्री को ये समझ लेना चाहिए कि अब वो कोलिशन सरकार में है। अब वो अकेले बादशाह बनकर जो निर्णय मन में आए वो ले लें, नोटबंदी कभी कर दी, कभी कुछ ऐसे नहीं कर सकते। अब उन्हें कम से कम अपने पार्टनर्स से सलाह मशविरा करके ही कोई कदम उठाना चाहिए। आपने देखा वक्फ किया जब ये अमेंडमेंट ला रहे थे तब भी नायडू जी उसके विरोध में थे, नीतीश जी उसके विरोध में थे। तो अ, इनको सोच समझ के निर्णय लेना चाहिए। ये बार बार टू एंड फ्रो करते रहेंगे, कोई फायदा नहीं होगा। अपने लोगों से सलाह मशविरा करके बिल पास करवाएं।
सर, लेकिन लगता है आपको कि ये सरकार के इस फैसले को rahul gandhi ने भी कहा और तमाम कांग्रेस पार्टी कह रही है कि रिजर्वेशंस के को ख़त्म करना और एक तरीके से तानाशाही फैसला है, इसको आगे किस तरीके से आप लोग पॉलिटिकल एरिना में किस तरीके से उठाएंगे?
नहीं, हम तो लगातार उठा ही रहे हैं और हमें पूरा भरोसा है कि हमारा ये दबाव काम आएगा। अ, 2017 से और 21 के बीच में जो नियुक्तियां लेटरल एंट्री के थ्रू हुई थी उसमें भी आरक्षण का कोई ध्यान नहीं रखा गया। तो जो हमारे आरोप हैं कि संविधान को पर ये हमला बोल रहे हैं, अ, चोरी छिपे उस पर उसको परिवर्तन करना चाहते हैं, बैकडोर से ये आरक्षण खत्म करना चाहते हैं, वो सब कुछ सही होता हुआ दिख रहा है।